स्टार्ट करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का last topic, that is AC generator. ठीक है, इस टॉपिक को पढ़ने के बाद तुम लोग घर में भी अपना AC जनरेटर बना लेना। ठीक है, तो इसमें क्या है <laughs> तो इसमें क्या है कि सपोज मैं उससे पहले थोड़ा कंसेप्ट बता दूं। सपोज ये एक मैग्नेट है, नॉर्थ पोल, और इधर मैंने साउथ पोल बना दिया, नॉर्थ पोल साउथ पोल। ठीक है, तो मैग्नेटिक फील्ड कैसी होगी, नॉर्थ से साउथ। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसी होगी नॉर्थ से साउथ। मैं क्या कर रहा हूं, इसमें एक कॉइल को रख दे रहा हूं। सपोज मैंने एक ये कॉइल को रख दिया, कॉइल मतलब ये सर्कुलर कॉइल है, सॉरी रेक्टेंगुलर कॉइल है, बीच से खाली है, खोखनी है बीच से। ठीक है, मैं बता दे रहा हूं कैसी कॉइल, कुछ इस तरीके से ये कॉइल है। ठीक है, एक वायर से कॉइल बनी हुई है। ठीक है, ये सपोज मैंने ऐसे रख दी। बताओ इनिशियली एरिया वेक्टर क्या होगा इसका, एरिया वेक्टर ये होगा ऊपर की तरफ। क्या कोई फ्लक्स पास हो रहा है? अगर ये कॉइल ऐसे रखी होती तब तो पूरा फ्लक्स पास होता, लेकिन ये ऐसे रखी है तो फ्लक्स कितना है, जीरो है। फ्लक्स कितना पास हो रहा है, जीरो। सपोज ये कॉइल ऐसे रखी हुई है तो फ्लक्स कितना पास हो रहा होगा, मैक्सिमम, पूरा फ्लक्स इसमें से पास हो रहा होगा, पूरा फ्लक्स इसमें से पास हो रहा होगा। ठीक है, और उसके बाद अगर ऐसे रख दूंगा फिर जीरो हो जाएगा, फिर मैक्सिमम, फिर थोड़ा कम, थोड़ा कम, फिर जीरो, फिर थोड़ा ज़्यादा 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 मैक्सिमम, फिर कम। तो ये चेंज होता रहता है, फ्लक्स चेंज होता रहेगा। फ्लक्स चेंज हो रहा मतलब क्या है, फ्लक्स चेंज हो रहा था इसका मतलब क्या है, इसमें एक इंड्यूस करंट आएगा, इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हो जाएगा, इंड्यूस करंट आ जाएगा, और वही इंड्यूस करंट हम किसी तरीके से यूज़ करेंगे, उसको हम वो एसी करंट होगा, वो समझते हैं आगे की चीज़ है। ठीक है, तो बताओ सपोज ये एक रखा हुआ है, एक कॉइल ऐसे रखी हुई है, इसका एरिया वेक्टर ये है, एरिया वेक्टर ये है। अगर मैं इस कॉइल को थोड़ा सा थीटा एंगल रोटेट करूं तो एरिया वेक्टर भी क्या हो जाएगा, रोटेट हो जाएगा थीटा। अच्छा बताओ यहां पर, अ, मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच में एंगल बताओ, क्योंकि फ्लक्स होता है, जो फ्लक्स का फॉर्मूला होता है वो होता है बी डॉट ए, ठीक है, या फिर क्या लिखते हो बी ए कॉस थीटा। तो इनिशियली बताओ यहां पर जब ऐसे रखा हुआ है तो थीटा कितना है बताओ, मैग्नेटिक फील्ड भी इधर डायरेक्शन में, एरिया वेक्टर भी इधर डायरेक्शन में, तो थीटा कितना इनिशियली, थीटा कितना होगा हमारा initially, theta equals to zero, जब ऐसे रखा हुआ है, ऐसे मतलब जब ऐसे रखा हुआ है। ठीक है, अब अगर इसको मैं थीटा रोटेट करूंगा, अगर इसको थीटा रोटेट करूंगा तो एरिया वेक्टर भी थीटा रोटेट होगा, तो फिर फाइनली क्या हो जाएगा, initial theta at instant, at any instant theta equals to theta मान लो, एंगल कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। इतना समझ में आया कि कैसे वेरी कर रहा है। अब कंसेप्ट समझते हैं।
तो हम समझते हैं AC जनरेटर क्या होता है। It is a device that works on the principle of electromagnetic induction. जैसा अभी हमने देखा, अभी बताते हैं, ठीक है, Electromagnetic Induction के प्रिंसिपल पे वर्क करता है and converts mechanical energy to electrical energy in the form of alternating current, ठीक है। ये डेफिनेशन समझ लो, समझ लो। और अल्टरनेटिंग करंट कैसा होता है, जिसकी डायरेक्शन चेंज होती रहती है, ठीक है। अब समझते हैं हम कंस्ट्रक्शन वगैरह और वर्किंग समझते हैं इसकी, कैसे क्या काम होता है इसमें। चलो कंस्ट्रक्शन देखते हैं। ये नॉर्थ पोल है, एक मैग्नेट है, और इसका मैग्नेट का साउथ पोल है, ठीक है। इसके बीच में एक कॉइल रखी हुई है और इसका ये एक्सल है, जहाँ से हमको इस कॉइल को रोटेट करना है, ठीक है। अब इस एक्सल जैसे ही रोटेट करेगा, ठीक है, और ये जो है ये स्लिप रिंग्स हैं, अभी बताता हूँ इनका वर्क क्या है। स्लिप रिंग्स और ये ब्रशेस हैं, एक S one S B one and S two B two. तो एस वन एस टू क्या है, स्लिप रिंग्स हैं, ठीक है। और बी वन बी टू क्या है हमारी, कार्बन ब्रशेस। अच्छा एक चीज बताओ, जब ये रोटेट करेगा, रोटेट करेगा तो करंट जनरेट होगा, करंट जोड़ दिया हमने वायर में, अगर मैं डायरेक्ट वायर जोड़ दूँ तो क्या ये, ये रोटेट कर देगा, ऐंठ, ऐंठा नहीं देगा, ये ऐसे करके ऐंठेगा तो वायर भी नहीं ऐंठ जाएगा। तो इस, इसको हटाने के लिए यहाँ पर एक स्लिप रिंग लगा देते हैं जो रोटेट करती है, स्लिप रिंग जो रोटेट करती है वायर के साथ। तो हमने लगा दी rotate, rotate, rotating slip rings, तो वो वायर के साथ रोटेट करेगी, ठीक है। अब बात आती है वायर को डायरेक्ट स्लिप रिंग में क्यों नहीं लगा दिया। अब स्लिप रिंग भी तो रोटेट कर रही है तो वायर क्या हो जाएगा, वायर कब तक रोटेट करेगा, वो तो एक, एक टाइम पे थोड़ी देर बाद टूट जाएगा, रोटेट होते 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 इंस्टेंट पे मुड़ जाएगा, एकदम ऐंठ जाएगा। तो हमने एक ब्रश लगा दिया जो स्लिप रिंग को हमेशा टच करता रहेगा। अब स्लिप रिंग को हमेशा टच करता रहेगा तो इस वायर में करंट, वो सर्किट कंप्लीट रहेगा तो करंट फ्लो होता रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर एक ये लोड लगा दिया, मतलब बल्ब लगा दिया, और यहाँ पर ये एस टू कर, एस टू और बी टू फिर इधर कनेक्शन हो गया, ठीक है। ये जो कॉइल होती है वो आर्मेचर कॉइल होती है जो कॉपर से बनी होती है, ठीक है। अब वर्किंग क्या होती है, अब मैं इसको रोटेट कर रहा हूं, मैं इसको रोटेट कर रहा हूं तो इसका क्या होगा, फ्लक्स चेंज होगा, फ्लक्स चेंज होगा तो एक इंड्यूस्ड ईएमएफ आ जाएगा, इंड्यूस्ड करंट आ जाएगा। इंड्यूस्ड करंट को हम यहां पर पास, पास करा देंगे और यहां पर हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। इंड्यूस जो करंट आ गया। अब क्या देखो, इसमें जो ये आर्मेचर कॉइल कॉपर की बनी हुई है, इसको हम ये भी लिख सकते हैं, may some, may contain some soft iron core, ठीक है। ये थोड़ा सा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में आ जाता है बोर्ड में, ठीक है। क्लियर है इतना? तो बाकी तो क्लियर हो गई। बाकी इसके बाद का जो कंसेप्ट है वो तो मैं पहले ही पढ़ा चुका हूं, याद करो। एक कॉइल रोटेट कर रही है एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से, तो मैंने इंड्यूस ईएमएफ का फॉर्मूला जनरेट किया था, याद करो। बस अब वही है, इसमें और कुछ है ही नहीं कि एक कॉइल है, ये वाली कॉइल है, इसको रोटेशन करा रहे हैं हम, ठीक है। तो ये सपोज किसी पार्टिकल इंस्टेंट पे ये थीटा एंगल रोटेट कर गई, एंगल कितना हो गया, थीटा, ठीक है। तो थीटा क्या होता है, ये एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट कर रहा हूं, ठीक है, और एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रहा हूं, थीटा क्या होगा, याद करो, ओमेगा इंटू टी, थीटा क्या हो जाता है, ओमेगा टी। अब बताओ फ्लक्स क्या होगा, फ्लक्स होता है फाई, फाई होगा बी डॉट ए, ठीक है, तो फाई हो जाएगा बी ए कॉस थीटा, ठीक है, तो फाई हो जाएगा B A cos omega T, ठीक है। तो हमको क्या चाहिए, इंड्यूस्ड करंट, इंड्यूस्ड ईएमएफ चाहिए, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होता है, mod d phi by D T, ठीक है। तो d phi by D T क्या आ जाएगा हमारा, B A cos omega T का डिफरेंशिएशन साइन ओमेगा टी और ओमेगा साथ में एक और आ जाएगा, तो बी ए ओमेगा <clears throat> माइनस आएगा, minus sine omega T, clear है। तो ई इंड्यूस हमको क्या लिखना होता है, d phi by D T, d phi by D T क्या हो जाएगा, B A mod d phi by D T लिखना, B A omega sine omega T, ठीक है। अब ये तो हमने ले लिया एक टर्न के लिए, इसमें अगर नंबर ऑफ, अ, जो टर्न्स हैं इसमें एन हो जाए, समझ रहे हो ना, अगर एन टर्न्स हो जाए तो फ्लक्स कितना हो जाएगा, एन इंटू बी ए, तो ये क्या हो जाएगा, N into B A cos theta, ये क्या हो जाएगा, N into B A cos omega T, यहां पर भी एक एन आ जाएगा, माइनस मैं यहां लिख दे रहा हूं, ठीक है, और यहां फाइनली एक एन आ जाएगा, ठीक है। तो E induce equals to N B A omega sine omega T, तो ये सब कांस्टेंट है, चारों चीज कांस्टेंट है। तो ई इंड्यूस को मैं लिख सकता हूं, इसको एक कांस्टेंट का नाम दे सकता हूं, E naught sine omega T. बोलो इंड्यूस वोल्टेज आ गया, इंड्यूस वोल्टेज कैसा आ रहा है, पीरियोडिकली चेंज वाला आ रहा है, देखो साइन ओमेगा टी का टर्म आ रहा है, तो ये क्या है, पीरियोडिकली चेंज हो रहा है, ठीक है। तो इसको करंट निकालना, करंट क्या होगा, ई इंड्यूस अपॉन आर, तो करंट हो जाएगा I equals to E naught sine omega T upon R, तो ये क्या हो जाएगा, I equals to E naught by R क्या होगा, I naught sine omega T. देखो क्या आ रहा है हमारा, अल्टरनेटिंग करंट आ रहा है, I naught sine omega T. Clear है इतना, बोलो। So this is an alternating current, clear है। अब, अब कैसे हम, अ, कर सकते हैं, जैसे I equals to I naught sine omega T लिखा हुआ है। अब मैं डायग्राम ग्राफ देखता हूं इसका, अगर मैं ग्राफ प्लॉट करूं कि थीटा ले लूँ यहाँ पर और यहाँ करंट की एक्सिस ले लूँ, ये थीटा की। जब थीटा जीरो होगा, जब थीटा 90 होगा, जब थीटा 180 होगा, जब थीटा 270 होगा, जब थीटा 360 होगा, तो कैसे होगा बताओ? जब जीरो होगा तो आई कितना हो जाएगा, आई जीरो हो जाएगा, ओमेगा जीरो क्या, साइन जीरो क्या होता है, जीरो, तो जीरो, साइन नाइन्टी वन होता है, तो यहाँ पर सपोज आई नॉट लिख लिया मैंने, तो आई नॉट, तो आई नॉट हो जाएगा साइन नाइन्टी वन, तो I equals to I naught, I naught जाएगा, फिर वन एट्टी पे जीरो हो जाएगा, फिर टू सेवेंटी पे माइनस वन, माइनस आई होगा, फिर ऐसे ये वेरी करेगा। क्लियर है? अच्छा, बात आती है इस कॉइल को हम रोटेट कैसे कैसे कर सकते हैं, बताओ। इस कॉइल को हम कैसे कैसे रोटेट कर सकते हैं? एक तो तुम कोई जनरेटर लगा दो, इंजन लगा दो, इंजन लगा दो, इंजन में पेट्रोल डीजल डालो और वो रोटेट होता रहेगा, जैसे हम यूजली जनरेटर में देखते हैं यही होता है। नहीं तो वरना क्या करोगे, पहला जो रनिंग वाटर होता है, जैसे कहीं से क्या होता है, जैसे हम डैम्स देखते हैं, डैम्स में क्या होता है, पानी बहुत स्पीड से गिरता है तो वो टरबाइन पे गिरता है, तो टरबाइन क्या करती है, मूव करती है, मूव होती है तो ये एक्सल मूव करता है और इस कॉइल को रोटेट कराता है, तो ये क्या होगा, हाइड्रो, इस टाइप के जनरेटर को कहेंगे हाइड्रो AC generator. ठीक है, सेकंड देखो, steam at high pressure created by burning of coal. याद करो, जैसे हमने देखा भी था कि जैसे हम अगर कोल बर्न करें और पानी को बॉयल करें, उसे स्टीम बनाएँ, स्टीम क्या करें, स्टीम को हम किस पे डालें, एक कॉइल पे, वो टरबाइन पे डालें, तो टरबाइन क्या करेगी, रोटेट करेगी, और टरबाइन रोटेट करेगी तो उससे फिर क्या होगा, कॉइल रोटेट करेगी और फिर जनरे-, एसी करंट जनरेट होगा, उसको हम कहेंगे थर्मल एसी जनरेटर। अगर हम स्टीम बना रहे हैं कोल बर्निंग करके ना करके, कोल बर्न करके ना करके न्यूक्लियर पावर प्लांट में, न्यूक्लियर पावर प्लांट में, सॉरी न्यूक्लियर पावर प्लांट में कुछ न्यूक्लियर रिएक्शन करके, ठीक है, तो उस, उस टाइप के जनरेटर को कहेंगे न्यूक्लियर एसी जनरेटर कहेंगे। ठीक है, तो बस इतना ही एसी जनरेटर का। और यहाँ पर हमारा टॉपिक Electromagnetic Induction पूरी तरीके से कंप्लीट होता है। और अगर कुछ एक आध कंसेप्ट जेईई मेंस का होगा या जेईई एडवांस होगा वो मैं एक्स्ट्रा डाल दूँगा, और कुछ क्वेश्चंस अगर डालना हो तो मैं डाल दूँगा, बाकी मैं पीछ-, और इस, इसमें थोड़ा सा अपडेट और कर दूँगा। तो thanks for watching this video.